नमस्कार दोस्तों और प्यारे बच्चों, आज एक नया विषय लेकर के आए हैं। आज का जो विषय है वो है एडॉप्टेशन और अनुकूलन। ये विषय प्राथमिक कक्षाओं से लेकर के उच्च प्राथमिक कक्षाओं और माध्यमिक तक की कक्षाओं में जो है जीव विज्ञान के अंतर्गत पढ़ाया जाता है। और चाहे बच्चे सीबीएसई बोर्ड के हों, चाहे जो है स्टेट बोर्ड के हों और चाहे यूपी बोर्ड के हों, किसी भी बोर्ड के हों, ये टॉपिक उनको जो है पढ़ना पड़ता है और वो लोग जो है इसको पढ़ते हैं अपनी पुस्तकों में। इस विषय को जो है मैं आज आपके साथ जो है डिस्कस करने जा रहा हूँ। बच्चे काफ़ी जो है आजकल ऑनलाइन माध्यम से पढ़ने लगे हैं, रुझान उनका जो है अच्छा प्राप्त हो रहा है, इसलिए हमने भी सोचा कि <clears throat> कुछ विषयों पर वीडियो बनाई जाए। तो आज हम एडॉप्टेशन या अनुकूलन विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि एडॉप्टेशन आखिर होता क्या है, इसको जो है बायोलॉजिकली कैसे डिफाइन किया जा सकता है। तो इंग्लिश में अगर हम इसको डिफाइन करते हैं तो इसको हम ये कह सकते हैं कि adaptation is an inherited or acquired modification in organisms that makes them suited to survive and reproduce in a particular environment. इसी बात को अगर हम जो है हिंदी भाषा में कहते हैं, क्योंकि हम लोग हिंदी भाषी क्षेत्र में रहते हैं, हमारे स्टेट बोर्ड के बच्चे आ, हिंदी में ही जो है ज़्यादा समझते हैं, इसलिए अगर हम इसको हिंदी में कहें तो अनुकूलन जीवों का ऐसा गुण है जो उसे अपने आवास में जीवित बने रहने व जनन करने योग्य बनाता है। तो <clears throat> हम इसको जो है कई उदाहरणों से भी समझने की कोशिश करेंगे कि इसका क्या मतलब होता है। बच्चों, आपने अपनी पुस्तकों में देखा होगा कई सारे एग्जाम्पल से इस एडप्टेशन को जो है समझाया गया है। सबसे फेमस, सबसे जो है प्रचलित एग्जाम्पल इसका जो है वो ऊँट है, जिसके संदर्भ में आपकी पुस्तकों में लिखा गया है कि ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ कहा जाता है। तो ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस रेगिस्तान वाले परिवेश में, रेगिस्तान वाले इलाके में ये जो ऊँट होता है बहुत अच्छे ढंग से सरवाइव कर पाता है, क्योंकि इसके शरीर में कुछ इस तरह के बदलाव होते हैं कि उन बदलावों में उन बदलावों के द्वारा उस जो है परिस्थिति में, उस परिवेश में, उस आवास में रहने के लिए सक्षम होता है। जैसा कि कहा जाता है कि ऊँट का जो पैर होता है वो गद्दीदार होता है और जो गर्म रेत होती है उस रेत में उसको चलने में काफ़ी मदद मिलती है। साथ ही साथ रेगिस्तान वाले इलाके में पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी होती है और उस पानी की कमी में भी यह सर्वाइव करने में सक्षम होता है। इसके संदर्भ में ये कहा जाता है कि अगर इसको कहीं जल स्रोत मिल जाता है तो उस जल स्रोत से यह एक बार में जो है लगभग सौ लीटर तक जो है पानी पी लेता है और हफ्तों से लेकर के महीनों दिन तक बगैर पानी पिए भी ये सर्वाइव कर जाता है। साथ ही साथ बच्चों, आपने ये देखा होगा कि इसके पीठ के ऊपर एक हैम्प होता है जिसको कुबड़ भी कहा जाता है, बड़ा सा होता है और उस कुबड़ में यह अपने लिए जो है भोज्य पदार्थ फैट के रूप में, वसा के रूप में जमा करके रखता है और जब इसकी विषम परिस्थितियाँ होती हैं, जब इसको भोजन नहीं मिल रहा होता है, तो वही फैट उस दौरान इसके शरीर में ऊर्जा के संचार के लिए जो है काम आता है। इस तरह से ये कहा जाए तो जो है ऊँट रेगिस्तान वाले इलाके में रहने के लिए पूरी तरह से फिट है, अनुकूलित है, इसीलिए इसको बेस्ट एग्जाम्पल के रूप में देखा जाता है। वैसे भी बच्चों, आप अपने चारों तरफ समस्त जीवधारियों को देखिए, चाहे वो जलचर हों, चाहे वो थलचर हों, चाहे वो नभचर हों, चाहे वो उभयचर हों, सभी जीव एक जैसे नहीं होते हैं। सब में जो है कुछ न कुछ, कुछ न कुछ एक दूसरे से समानता के साथ साथ कुछ भिन्नताएँ होती हैं। तो ये जो भिन्नताएँ होती हैं, ये भिन्नताएँ ही उस जीव को उसके पर्यावरण में रहने में मदद करती हैं। जैसे एक पौधे का एग्जाम्पल ले लिया जाए, कीट भक्षी पौधों के संदर्भ में भी आप लोग जो है काफ़ी पढ़ते हैं, जानते हैं, देखते हैं कि कीट भक्षी जो पौधे होते हैं, ये पौधे ऐसी जगह पर उगते हैं जिस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है और उस नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ही इन पौधों की पत्तियाँ विविध तौर तरीकों से रूपांतरित होकर के विभिन्न प्रकार के अंगों में बदल जाती हैं और ये कीट पतंगों को पकड़ने का काम करते हैं और उन कीट पतंगों के शरीर में जो नाइट्रोजन पाया जाता है, उस नाइट्रोजन को ये अब्जॉर्ब करते हैं। जिसमें कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बता दूँ, नेपेंथीज हैं, ड्रोसेरा है, घटपर्णी है। इनके संदर्भ में ये कहा जाता है कि इनकी पत्तियाँ जो है मॉडिफाइड होती हैं, इनकी पत्तियाँ जो है एडॉप्टेड होती हैं, इनकी पत्तियाँ जो है अनुकूलित हो जाती हैं और अनुकूलन के साथ उन कीड़ों को पकड़ने में और उसमें से नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करने के लिए ये अनुकूलित होती हैं। तो अतः संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि एडॉप्टेशन या अनुकूलन जीवधारियों का वह गुण है जो वह अपने परिवेश में, अपने आवास में रहते हुए परिवेश में होने वाले बदलावों के प्रति अपने जो है अंदर परिवर्तन ला करके वह उस बदली परिस्थिति में सरवाइव करने में सक्षम होता है। बच्चों, आजकल हम सभी या ऐसा कह सकते हैं पूरा विश्व कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के चलते जो है घरों में बंद है और एक तरह से देखा जाए तो पूरी परिस्थितियाँ ही बदल गई हैं। इस बदली हुई परिस्थिति में अब हम लोगों को बदलने की आवश्यकता है। अगर हम नहीं बदलते हैं तो हो सकता है कि आने वाली जो दिन है वो हमारे लिए काफ़ी कठिनाई के होंगे। बदलाव हमें कुछ करना होगा, अपने जीवन शैली में बदलाव करना होगा ताकि हम इन चीज़ों से बच सकें। सरकार बार बार जो है दिशा निर्देशन जारी कर रहे हैं कि हम सभी को इस विकट परिस्थिति में हमें अपने जो है आचार विचार में, अपने रहन सहन में परिवर्तन लाने की आवश्यकता है, ताकि हम इस बदली हुई परिस्थिति में एडॉप्ट हो सकें, अनुकूलित हो सकें और हमारा जो है सर्वाइवल हो सके, हम जीवित रह सकें। तो जो गाइडलाइन जारी की की गई हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, हमारे लोकल गवर्नमेंट के द्वारा या हमारे जो है सरकार के द्वारा, उसका हमें शब्दशः पालन करने की आवश्यकता है और वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये सारे एडॉप्टेशन हम अपने जीवन में आसानी से ला सकते हैं और ला करके इस जो है कोविड नाइन्टीन महामारी से बच सकते हैं। तो <clears throat> जो बदलाव हमें करने हैं वो ये करना है कि हमें दिन में बार बार जो है हाथ धोना है। हाथ भी जो है थोड़ा अच्छे ढंग से धोना है, कम से कम 20 सेकेंड किसी भी प्रकार का साबुन हो उस साबुन का प्रयोग करते हुए हाथों को जो है 20 सेकेंड तक धोने के बाद रनिंग वाटर में धोना, बहते हुए पानी में धोना है। और इसके अलावा सार्वजनिक स्थान पर हमें जाने से बचना है। अगर हम जो है नहीं बच पाते हैं, हमें जाना ही पड़ जाता है किसी आवश्यकता की पूर्ति हेतु, तो अगर हम वहाँ पर जाते हैं तो जाने से पहले मुंह पर मास्क लगा करके जाएं, हाथों में दस्ताने अगर संभव हो तो लगा लें और किसी भी सार्वजनिक स्थान पर थूकना बिल्कुल भी नहीं है। इन चीज़ों को अगर हम अपना लेते हैं और इसको अपनी दिनचर्या में हम लोग ढाल लेते हैं तो निश्चित ही जिस तरह से धरती के समस्त जीवधारी अपने अंदर परिवर्तन ला करके तरह तरह की परिस्थितियों में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं, हम भी इन चीज़ों को करके इस वैश्विक महामारी कोविड के लिए अनुकूलित हो जाएंगे और हमारा सर्वाइवल जो है बना रहेगा और धीरे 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 यह वायरस ऑटोमेटिक ही जो है समाप्त हो जाएगा। जीत हमारी होगी, कोरोना हारेगा, हम सारे भारतीय जीतेंगे।
मुझे पूरा विश्वास है कि बच्चों आप इस अनुकूलन को समझ गए होंगे। एक बार आपको फिर से बता दें कि अनुकूलन जीवधारियों का यह गुण होता है, क्योंकि पृथ्वी पर परिस्थितियाँ एक जैसी कभी भी नहीं रही हैं, हमेशा समय समय पर इस पर परिवर्तन होते आए हैं और जो जीवधारी अपने आप को परिवर्तित कर लिए, अपने आप को बदल लिए, अपने आप को अडॉप्ट कर लिए, वो सरवाइव कर गए और जो नहीं बदल पाए उसको एक्सटिंक्ट होना पड़ा, विलुप्त होना पड़ा। बहुत सारे जीव जंतु हैं जिन्होंने परिवर्तन नहीं किया, वो आज विलुप्त प्राय हैं। टॉपिक काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए संक्षेप में आप इतना ही जानिए कि ये जो नई परिस्थितियाँ पैदा हुई हैं, इस नई परिस्थिति में, बदली हुई परिस्थिति में हमें अपने आप को बदलना है, हमें जो है इन चीज़ों को बताई गई हैं उन चीज़ों को अपनाना है और सबको जागरूक करना है। घर का अगर कोई एक व्यक्ति इन चीज़ों को केवल फॉलो करता है तो इससे काम नहीं चलने वाला है। जनमानस में इस बात को पहुंचाना है। आप जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इन चीज़ों को अपने जीवन में अमल में ले आएँ, साथ ही साथ अन्य लोगों को भी बताएँ ताकि वो लोग भी जो है इस संकट से उबर सकें, बच सकें। और अपनी बात इन लाइनों के साथ समाप्त करना चाहूँगा कि रुकावटें आती हैं सफलता की राहों में, रुकावटें आती हैं सफलता की राहों में, ये कौन नहीं जानता, फिर भी वह मंजिल पा ही लेता है जो हार नहीं मानता है। अतः हम सब भारतीय जीतेंगे, कोरोना हारेगा और हम इस बदली हुई परिस्थिति में भी सरवाइव कर पाएंगे। धन्यवाद।